आप सभी का स्वागत है, मैं अवनीश कुमार। स्टार्ट कर रहे हैं आज का टॉपिक। आप सभी को दिया था Kingdom Fungi. अभी मैं Kingdom Fungi का जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, अभी ये टॉपिक खत्म नहीं होगा, एक और वीडियो आएगा उसमें ये प्रॉपर टॉपिक कवर हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस इससे बन रहे हैं, तो मैं नहीं चाहता कि इसमें कुछ भी पार्ट एनसीईआरटी का मैं छोड़ूं। शुरू करते हैं फ्रेंड। और एक बात बता दूं, ये जितने भी क्वेश्चंस 20 क्वेश्चंस हैं, एक सिंगल क्वेश्चंस आपका गलत नहीं होना चाहिए। अगर एक छोटे से टॉपिक जो मैं डेली आप सभी को कराता हूं, अगर इसमें से भी एक क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं तो आप सभी फिर से एनसीईआरटी को बार बार पढ़ें, क्योंकि सोचिए एग्जाम में 90 क्वेश्चंस आएंगे और क्लास 11th book और 12th book दोनों से आएंगे, तो प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगा ज़्यादा क्वेश्चंस गलती होने का। इसीलिए आप सभी मेरे साथ ही इस गलती को ख़त्म करते चलना है, क्योंकि मैं बहुत अच्छा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सभी के लिए सेट कर रहा हूँ, प्योर एनसीईआरटी बेस्ड। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं वो इग्नोर करके चलते हैं कुछ चीज़ों को, उनको करके चलने दे, उनका सिलेक्शन भी नहीं होगा। जो इग्नोर करके चलेंगे वो, जो सीरियस है उनका ही सिलेक्शन होगा। मैंने क्लियर कर दिया। शुरू करते हैं। तो आज का पहला question, fungi show asexual reproduction by all the following kind of spores except A conidia, B oospores, C sporangiospore, D zoospores. आप लोगों को 5 टू 7 सेकेंड मिलेंगे। इसका ऑप्शन बी होगा oospores छोड़कर, क्योंकि oospores जो होता है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, शो करता है, ठीक है। बाकी सभी एसेक्सुअल हैं। इसमें से आप लोगों को कॉलम फर्स्ट और सेकेंड मैच करना है। यहां देखें ए बी सी डी, बताएं आप भी आंसर। देखें ए कॉलम फर्स्ट सेकेंड में मिलान करें और नीचे ए बी सी डी यहां पे दिया गया है, कौन सा ऑप्शन होगा? वीडियो को पॉज करके आप भी इसमें से कॉलम को मिलान कर लें। इसमें से ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ए सही है। Next 83, the common mushroom and toadstools are also dash, क्या कहते हैं? Algae, fungi, plasmodium, all of above. 83 का बताएं। इसका ऑप्शन बी होगा, ठीक है। प्योर सभी एनसीईआरटी का लाइन है। 84, white spot seen on mustard leaves are due to, किसके कारण व्हाइट स्पॉट्स आप लोगों को मस्टर्ड पे दिखने को मिलता है leaf? A trypanosome, B entamoeba, C parasitic fungus, D all of these.
इसका ऑप्शन सी होगा parasitic fungus. 85, which of the following unicellular fungi, A Penicillium, B mould, C Rhizopus, D yeast. आप सभी को थोड़ा टाइम लग रहा है तो वीडियो को पॉज करके करें। तो यूनिसेलुलर फंगी जो होता है वो ईस्ट होता है। 86 number, which of the following unicellular fungi, A Saccharomyces, B Claviceps purpurea, B both A and B, D none of these. ये जो दोनों क्वेश्चंस आप भी देख रहे हैं 85 और 86 सेम क्वेश्चंस है, लेकिन यहाँ पे देखिए ऑप्शन मैंने चेंज कर दिया है और ये दोनों एनसीईआरटी का लाइन है। मैं आप लोगों को स्क्रीन पे दिखाऊंगा, पहले इसका आंसर दें। 86 का आंसर ए होगा, सैक्रोमाइसिस, ठीक है। आप भी यहाँ पे देखें तो पढ़ाई करें, एक एक लाइन अच्छे से पढ़ाई करें। Next question 87 number, wheat rust caused by, यहां देखें A Puccinia, B lichens, C mycorrhiza, D all of these. बताएं आंसर। इसका आंसर ए होगा, पुचिनिया, ठीक है। 88 number, name the fungi which is the source of antibiotics, A Rhizopus, B Albugo, C Penicillium, D all of these. 88 antibiotics और ऑप्शन में जब पेनिसिलियम मिल जाए तो टिक कर देना है आप लोगों को, ठीक है। इसका एक छोटा सा स्टोरी है, मैं आप लोगों को बताऊंगा आगे चलकर। एक जैसे, अ, ब-, एक साइंटिस्ट थे अलेक्जेंडर, उनका नाम था, वो उन्होंने, अ, जब डिस्कवर कुछ और का डिस्कवर वो कर रहे थे, लेकिन ये सडनली एंटीबायोटिक्स पेनिसिलियम का डिस्कवर हो गया, ठीक है। और ये जो पेनिसिलियम है, जब वर्ल्ड वार हो रहा था उस समय पेन किलर के रूप में इसका यूज किया गया। इसके बारे में मैं स्टोरी आप लोगों को बताऊंगा किसी वीडियो में, ठीक है। चलिए next 89 number, as association between root of higher and fungi is called lichen, fern, mycorrhiza, blue green algae. Sorry ये ब्लर हो गया है, ये ब्लू ग्रीन एल्गी होगा, ठीक है। 89 बताएं तो ऑप्शन सी होगा माइकोराइजा। इस क्वेश्चन को आप भी अच्छे से देख लें, इस टाइप्स के एक और क्वेश्चन मैंने इसमें डाला है, उसको भी देखेंगे आप भी। पहले इसको देखें कि association between root of higher and fungi, इसको माइकोराइजा कहते हैं, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैं आप लोगों को इसमें दिखाऊंगा। अब चलिए 90 नंबर करें, a dikaryon is formed when. Friend इसमें तीन ही ऑप्शन है, इसी तीन में से आप भी करें। डी ऑप्शन, अ, टाइपिंग, अ, मिस्टेक हो गया है, ठीक है, कोई बात नहीं, इसी से आप लोगों को आंसर देना है। A meiosis is arrested, B the two haploid cell do not fuse immediately, C none of the above. बताएं आंसर। तीन ही ऑप्शन से आप सभी को जवाब देना है। इसका ऑप्शन सी होगा, इसमें से कोई भी आंसर नहीं होगा। आप सभी एनसीईआरटी पढ़ लेंगे। लेकिन एक चीज मैं आप लोगों को बता दूं, डाई करियोन, डाई मतलब दो होता है और करियोन जब भी यूज होगा न्यूक्लियस के लिए यूज होता है, तो इस बात का ध्यान रहे। चलिए 91, ये 91 जो क्वेश्चन है आप सबको नोट्स में लिख लेना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को याद नहीं होता है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। देखो ये जो 91 क्वेश्चन है इसका आंसर बी होगा, ठीक है, एम डब्ल्यू साहब ने किया था, इसका आंसर बी होगा। इसको आप सभी नोट्स में लिख लेंगे, ठीक है। साइंटिस्ट का नाम है, याद बहुत सारे स्टूडेंट्स को भूल जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए 92, which respects to the fungal sexual cycle, choose the correct sequence of event. यहाँ देखिए A B C D, karyogamy, plasmogamy and meiosis. आप सबको सीक्वेंस कौन सा आ, सही है वो सिलेक्ट करना है। और भी देखें, सबसे पहले मेयोसिस होता है, फिर प्लाज्मोगेमी, फिर करियोगेमी, या सी ऑप्शन प्लाज्मोगेमी होता है या करियोगेमी या मेयोसिस, या D option meiosis, karyogamy and plasmogamy. बताएं। तो 92 का सी होगा, प्लाज्मोगेमी। देखिए प्लाज्मोगेमी, गैमी मतलब फ्यूजन होता है, इतना समझ, गैमी का मतलब फ्यूजन होता है और प्लाज्मो का मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन का कहने की फ्यूजन के बारे में बात कर रहा है। अब देखिए कैरियोगेमी, तो मैंने अभी बताया करियो मतलब होता है न्यूक्लियस और गैमी मतलब न्यूक्लियस का फ्यूजन, और मेयोसिस का मतलब आप सबको पता ही है। देखिए माइटोसिस और meiosis, mitosis M I T, T आता है मतलब ऐड का साइन, यानी दो चीज ऐड होकर कोई एक बना रहा है। और जब मेयोसिस आ जाए यानी आई है माइनस हो रहा है, मतलब एक कोई भी ऑब्जेक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट दो पार्ट में ब्रेक हो रहा है। जैसे आप लोगों को बता दूं, टू एन से एन प्लस एन बनना, ये कहीं ना कहीं मेयोसिस है, और एन प्लस एन से एक बनना टू एन, ये माइटोसिस है। ट्रिक होता है, मतलब मेयोसिस और माइटोसिस, माइटोसिस जो है ना उसको समझने का ट्रिक मैंने बता दिया, ठीक है। अब ऐसा नहीं इसी को रट कर बैठ जाए, ट्रिक मैंने बता दिया, ऐसे आप लोगों को ध्यान में रखना है। चलिए 93, black rust of wheat is caused by, यहाँ ए बी सी डी बताएं। अभी हमने एक और वाइट रस्ट पढ़ा था व्हीट का, ये ब्लैक रस्ट बताएं। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है इसलिए मैंने यहाँ पे डाल रखा है, तो इसका भी आंसर ए होगा, ठीक है, पुचिनिया, इसका भी आंसर पुचिनिया होगा, ठीक है। चलिए 94 number, organism which are indicator of SO2 pollution of air, A mosses, B lichen, C mushroom, D puff balls. बहुत इजी है, कई बार आपने पढ़ा होगा, इकोलॉजी में भी ये पढ़ने का मौका मिलेगा आप सभी को।
94 इसका बी होगा। ये बहुत इंडिकेटर है, गुड इंडिकेटर है ये SO2 का। जैसे अगर SO2 का कंसंट्रेशन कहीं इंक्रीज कर जाए तो लाइकेन डिक्रीज कर जाएगा, इन्वर्सली होता है। अगर जहाँ पे SO2 का कन, आ, मतलब कि कंसंट्रेशन कम है, लाइकेन बहुत ज़्यादा है, तो इसी को कहते हैं इंडिकेटर ऑफ SO2। अगर SO2 का कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो ये लाइकेन वहाँ नहीं मिलेगा, कम है वहीं मिलेगा, इसलिए इसको इंडिकेटर ऑफ SO2 कहा जाता है। चलिए लिखा गया है lichens indicate SO2 pollution because they A show association between algae and fungi, B grow faster than other, C are sensitive to SO2, D flourish in SO2 rich environment. बताएं। 95 अगर याद भी नहीं हो नहीं है तो थोड़ा सा आप भी अंदाजा लगा भी सकते हैं इसमें, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन सी होगा, are sensitive to SO2। अब 96 करते हैं। The cell wall of fungi are composed of cellulose, chitin, polysaccharide and option B और सी दोनों सही होगा, बताएं कौन सा होगा। तो 96 का डी ऑप्शन सही है, यानी cell cell wall of fungi are composed of chitin and polysaccharide दोनों होगा। बी और सी दोनों ऑप्शन सही है, काइटिन भी है, पॉलीसेकेराइड। बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में होता है काइटिन, सिर्फ काइटिन नहीं, एनसीईआरटी आप सभी पढ़ेंगे उसमें क्लियर लिखा है काइटिन एंड पॉलीसेकेराइड। चलिए next question 97, the symbiotic association of fungi and algae is called. Fungi और एल्गी का जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन क्या कहते हैं? Lichen, mycorrhiza, mycoplasma, A and B. तो इसका आंसर ए होगा, लाइकेन। और अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने पढ़ा था हायर प्लांट एंड फंगी के बीच के रिलेशन क्या कहते हैं, तो वहां पे माइकोराइजा था, और यहाँ पे देखिए फंगी और एल्गी के बीच का लाइकेन, तो याद रखें आप सभी। 98 number, fusion of protoplasm between two motile और non motile gamete is called, क्या कहते हैं? Karyogamy, plasmogamy, mating, A and B दोनों सही है। बहुत इजी क्वेश्चन है, थोड़ा सोच कर जवाब दें। प्रोटोप्लाज्म का बात कर रहा है, ये टू मोटाइल नॉन मोटाइल, बस ये तो आप लोगों को ठीक है, ये प्रोटोप्लाज्म मेनली फोकस है प्रोटोप्लाज्म पे, तो ऑप्शन बी होगा, ठीक है, प्लाज्मोगैमी। क्योंकि यहाँ पे अगर न्यूक्लियस यूज करता वर्ड तो आप सभी ए पर करियोगैमी पर टिक करते, लेकिन आप सभी को प्रोटोप्लाज्म यूज किया गया है। चलिए 99 number, name the parasitic fungi on mustard, A Rhizopus, Albugo, Aspergillus, Penicillium. बताएं आप सभी पैरासाइटिक फंगी।
बी होगा, Albugo, right. Hundred number, example of phycomycetes, Mucor, Neurospora, Ustilago, Alternaria. तो फ्रेंड हंड्रेड का जो क्वेश्चन है इसका जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। बहुत ईजी है, आप सबने याद कर रखा होगा। तो अभी के लिए इतना ही, ट्वेंटी क्वेश्चंस मैंने I think करा दिया। बाकी नेक्स्ट वीडियो में ये टॉपिक जो है Kingdom Fungi खत्म हो जाएगा, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तब तक आप सभी ने एक भी क्वेश्चन गलती किया होगा तो अभी बैठकर दस मिनट टाइम लगे, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, Kingdom Fungi को दोबारा रीड करें, पढ़ें अच्छे से। अभी के लिए इतना ही। अपने फ्रेंड सर्कल में भी इसको शेयर कर दें ताकि उनको भी कोशिश करने का मौका मिले। Thanks for watching video.